दोस्तों, बांग्लादेश के खिलाफ शानदार जीत के बाद साउथ अफ्रीका को मिली सबसे बड़ी खुशखबरी। भारत को हुआ तगड़ा फ़ायदा तो वहीं बांग्लादेश से लेकर पाकिस्तान की टॉप एट की उम्मीदों को Points Table में लगा 440 वोल्ट का झटका। जी हाँ दोस्तों, अफ्रीका और बांग्लादेश के बीच खेले गए टी world cup के इक्कीसवें मुकाबले में साउथ अफ्रीका की अंतिम गेंद पर शानदार जीत के तो Points Table का पूरा समीकरण बदल चुका है, जहाँ पर बांग्लादेश की क्रिकेट टीम को तो सबसे बड़ा झटका लगा है। तो वहीं साउथ अफ्रीका से लेकर टीम इंडिया के लिए भी खुशखबरी निकलकर सामने आई है, जहाँ पर इन दोनों टीमों का सुपर एट का रास्ता तय हो चुका है। दोस्तों, हम आपको पूरी Points Table का समीकरण इस वीडियो में बताएँगे, साथ ही साथ किसके हैं कितने अंक और कौन सी टीम अब टॉप एट के रेट से बाहर हो गई है, सब कुछ भी दिखाएँगे, तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। लेकिन अगर आप भी चाहते हैं कि टीम इंडिया इस बार टी world cup को अपने नाम करे तो इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही कमेंट करके ये भी बताएँ कि आप भारतीय टीम का फाइनल किसके साथ देखना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट ग्रुप ए की बात करते हैं, जिसमें इंडिया और पाकिस्तान जैसी दो जानी दुश्मन टीमें हैं। वहीं इनके अलावा ग्रुप में अमेरिका, कनाडा और आयरलैंड मौजूद है। तो इस ग्रुप में सबसे नीचे पांचवी पोजीशन पर मौजूद है आयरलैंड की क्रिकेट टीम, जिन्हें अब तक अपनी जीत का खाता खोलना बाकी है। आयरलैंड अब तक अपने दो में से दो मैच हार चुकी है, उनका रन रेट भी माइनस एक दशमलव सात एक दो का हो चुका है, यानी कि आयरलैंड का टॉप आठ खेलने का सपना ऑलमोस्ट टूटने की कगार पर है। तो वहीं दोस्तों, नंबर पर मौजूद है हमारे पड़ोसी पाकिस्तान की क्रिकेट टीम, जो लगातार अपने दो मैच पहले अमेरिका तो फिर इंडिया से शर्मनाक तरीके से हार गए हैं, जिसके चलते उनको अंकों का खाता खोलना बाकी है। तो वहीं उनका रन रेट भी जीरो पॉइंट के साथ ही माइनस शून्य दशमलव एक पांच शून्य का हो चुका है, यानी कि अब तो पाकिस्तान का भी सेमीफाइनल में पहुंचने का सपना लगभग निन्यानवे प्रतिशत टूट चुका है। यह कहना गलत नहीं होगा। हालांकि क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है, ऐसे में यदि पाकिस्तान अपने दोनों बचे हुए मैच जीत जाए और साथ ही अमेरिका अपने दोनों मैच हार जाए तो पाकिस्तान फिर से टॉप एट में जा सकता है, यानी सब कुछ किस्मत के भरोसे है। फिर दोस्तों, इस ग्रुप में आगे बढ़ें तो नंबर तीन पर मौजूद है कनाडा की क्रिकेट टीम, जिसने अब तक दो मैच खेले हैं, एक में विजय पताका लहराई है तो एक में शर्मनाक हार का सामना भी किया है, जिसके चलते उनके दो अंक तो हैं लेकिन उनका माइनस शून्य दशमलव दो सात चार का रन रेट उनके लिए खतरे की घंटी बजा रहा है। तो वहीं दोस्तों, नंबर दो के पायदान पर मौजूद है अमेरिका की क्रिकेट टीम, जो पहली बार वर्ल्ड कप खेल रही है, लेकिन बड़े बड़े धुरंधरों को नानी याद दिला दी है। अमेरिका ने अब तक दो मैच खेले हैं, पहले कनाडा को धूल चटाई तो फिर पाकिस्तान को कुचल कर रख दिया और न केवल चार अंक कमाए बल्कि प्लस शून्य दशमलव छह दो छह के रन रेट से इस वक्त अमेरिका अपने ग्रुप में नंबर दो की पोजीशन पर है और भारत के साथ टॉप आठ की मजबूत दावेदारी भी ठोक रही है। और दोस्तों, फिर नंबर वन की पोजीशन पर चैंपियन की तरह कब्जा जमा चुकी है हमारी प्यारी इंडियन क्रिकेट टीम, जिन्होंने लगातार अपने दो मैचेस में जीत का परचम लहराया, पूरी दुनिया को हैरत में डाल दिया। भारतीय टीम ने न केवल दो मैचेस में ही चार अंक कमाए हैं बल्कि प्लस एक दशमलव चार पांच पांच के रन रेट से भारतीय टीम अब निन्यानवे प्रतिशत टॉप एट के लिए क्वालिफाई कर चुकी है।
जैसा कि आपको पता है, हर ग्रुप से केवल दो टीमें टॉप एट में जाएंगी, तो टीम इंडिया के साथ साथ इस समय अमेरिका टॉप एट की सबसे बड़ी दावेदार नजर आ रही है। फिर दोस्तों आगे ग्रुप बी की तरह बढ़ते हैं, जिसमें स्कॉटलैंड, अमेरिका से लेकर नामीबिया, इंग्लैंड और ओमान जैसी क्रिकेट की बड़ी बड़ी टीमें हैं। तो इस ग्रुप में सबसे नीचे पांचवी पोजीशन पर ओमान मौजूद है, जो अपने लगातार दो मैच हार चुकी है। उनका रन रेट भी माइनस शून्य दशमलव नौ सात पांच का है और वो टूर्नामेंट से एलिमिनेट हो चुके हैं। तो वहीं दोस्तों अब इंग्लैंड की भी बहुत बड़ा झटका उन्हें लग चुका है, जहां चौथी पोजीशन पर डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड आ चुकी है। उन्होंने लगातार दो मैच खेले, एक मैच ड्रॉ रहा तो एक में बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा, जिसके चलते उनका केवल एक पॉइंट खाते में आया है। वहीं उनका रन रेट माइनस एक दशमलव आठ शून्य शून्य का बेहद खराब है। यानी कि अब इंग्लैंड ऑलमोस्ट या कहें पचानवे प्रतिशत टॉप एट की दौड़ से बाहर है। हालांकि किस्मत किसी की भी चमक सकती है। ऐसे में इंग्लैंड दुआ करेगी कि वो तो खुद बाकी बचे हुए दोनों मैच जीते और बाकी टीमें अपने मैचेस हारें। फिर दोस्तों उनसे भी बेहतर प्रदर्शन करते हुए अंडरडॉग नामीबिया की क्रिकेट टीम तीसरे नंबर पर मौजूद है। उन्होंने खेले गए दो मैचेस में एक में जीत और एक में हार का मुंह देखा है, जिसके चलते उनके दो अंक हैं। वहीं उनका रन रेट माइनस शून्य दशमलव तीन शून्य नौ का हो चुका है और वो टॉप एट के अपने अरमानों को सच करने की तरफ तेजी से बढ़ रहे हैं। इस कड़ी में अब नंबर दो की पोजीशन पर मौजूद है ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीम। उन्होंने भी खेले गए दो मैचेस में दोनों अपने नाम किए हैं, उनके आठ पॉइंट हो चुके हैं। साथ ही उनका रन रेट भी प्लस एक दशमलव आठ सात पांच का है। लेकिन दोस्तों इस ग्रुप में ऑस्ट्रेलिया को भी पीछे छोड़ दे ऐसी एक टीम मौजूद है। जी हां, इस ग्रुप में अब नंबर वन बनकर आ चुकी है स्कॉटलैंड, जिन्होंने खेले गए तीन मैचेस में दो मुकाबले जीते हैं और एक मैच में उनका ड्रॉ रहा है, जिसके चलते उनके टोटल पांच पॉइंट हैं। वहीं उनका रन रेट ऑस्ट्रेलिया से भी बेहतर प्लस दो दशमलव एक छह चार का है। मतलब इस हिसाब से देखा जाए तो ग्रुप बी से स्कॉटलैंड और अमेरिका टॉप आठ में क्वालिफाई करने जा रही हैं। उसके बाद दोस्तों चलिए अब ग्रुप सी की तरफ बढ़ते हैं। तो शायद आपको भी जानकर हैरानी हो कि इस ग्रुप में नंबर वन क्रिकेट टीम कोई और नहीं बल्कि सबकी चहेती अफगानिस्तान है, जिन्होंने लगातार दो मैचेस में अपनी जीत का झंडा गाड़ा। पहले युगांडा तो फिर न्यूजीलैंड जैसी दिग्गज को धूल चटाई, चार अंक कमाए और सबसे अधिक प्लस पांच दशमलव दो दो पांच के रन रेट से अब अफगानिस्तान टॉप एट में आसानी से क्वालिफाई कर सकती है। वहीं दूसरी पोजीशन पर मौजूद वेस्टइंडीज ने भी दो में से दोनों मैचेस जीत लिए हैं, उनके भी चार अंक हो चुके हैं और प्लस तीन दशमलव पांच सात चार के रन रेट से वो भी टॉप एट में जाने की दूसरी सबसे बड़ी दावेदार है। इन दोनों के अलावा तीसरी पोजीशन पर मौजूद है युगांडा की क्रिकेट टीम, जो अपने तीन में से दो मैच हार गए हैं। एक मैच उन्होंने जीता है और दो अंकों और माइनस चार दशमलव दो एक सात के रन रेट से अब उनका टॉप एट में जाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो वहीं चौथी पोजीशन पर पापुआ न्यू गिनी की टीम आ गई है, जिन्होंने लगातार अपने दो मैच हारे हैं, उनके पॉइंट का खाता नहीं खुला। वहीं उनका रन रेट माइनस शून्य दशमलव चार तीन चार का हो चुका है। लेकिन दोस्तों सबसे निराशाजनक प्रदर्शन तो इस ग्रुप में न्यूजीलैंड का रहा, जो सबसे नीचे पांचवी पोजीशन पर मौजूद है। वो अपना पहला मैच हारे थे, साथ ही उनका रन रेट भी माइनस चार दशमलव दो शून्य शून्य का बेहद खराब है, यानी कि उनके भी सेमीफाइनल में चांसेस ऑलमोस्ट पिचानवे प्रतिशत फिनिश हो चुके हैं। तो दोस्तों देखा आपने अब तक तीन ग्रुप का हाल। अब सबसे अंत में ग्रुप डी की बात करें तो 2014 की T twenty world champion Sri Lanka इस ग्रुप में सबसे शर्मनाक प्रदर्शन करने के बाद पांचवी पोजीशन पर है। वो लगातार अपने दो में से दो मैच हार गए और उन्हें अब तक अपनी जीत का खाता खोलना भी बाकी है। उनका रन रेट भी बेहद खराब माइनस शून्य दशमलव सात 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 का हो चुका है, यानी कि उनका भी सफर खत्म हो चुका है। तो वहीं चौथे नंबर पर अपना पहला मुकाबला हारने वाली नेपाल की क्रिकेट टीम माइनस शून्य दशमलव पांच तीन नौ के रन रेट से अभी भी टॉप आठ की रेस में बनी है। उनके लिए यह अच्छी खबर है। फिर नंबर तीन पोजीशन पर मौजूद है नीदरलैंड, जिसने खेले दो में से एक मैच में विजय पताका लहराई है। एक में बुरी तरीके से हार का सामना किया है, जिसके चलते दो अंकों के साथ उनका रन रेट भी प्लस शून्य दशमलव शून्य दो चार का हो चुका है। लेकिन उन्हें प्लेऑफ में जगह बनाने के लिए कड़ी मेहनत करनी है, बाकी बचे हुए दोनों मैच भी जीतने हैं। वहीं नंबर दो की पोजीशन पर मौजूद है बांग्लादेश की क्रिकेट टीम, जिन्होंने दो मैच खेलकर एक में जीत और एक में हार का सामना किया। उनके दो पॉइंट हैं, साथ ही उनका रन रेट प्लस शून्य दशमलव शून्य सात पांच नीदरलैंड से बेहतर है, तभी वो नंबर दो की पोजीशन पर मौजूद है। साथ ही टॉप एट की मजबूत दावेदारी भी ठोक रही है। तो वहीं इस ग्रुप की नंबर वन क्रिकेट टीम है साउथ अफ्रीका, जिन्होंने लगातार अपने तीन में से तीन मैचेस जीतकर छह अंक कमा लिए हैं। उनका रन रेट भी प्लस शून्य दशमलव छह शून्य तीन का हो चुका है, यानी कि साउथ अफ्रीका तो ऑलमोस्ट निन्यानवे प्रतिशत टॉप एट के लिए क्वालिफाई करने वाली है, यह कंफर्म हो चुका है। ऐसे में अब दूसरी टीम कौन होगी, यह देखना दिलचस्प होगा। लेकिन दोस्तों अब आपको क्या लगता है कि टीम इंडिया इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की ट्रॉफी जीत पाएगी या नहीं? अपनी कीमती राय नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।